उत्तर प्रदेश में युवतियों के साथ हो रहे बलातकार और चेरचाड की वारदातों पर अंकुष नहीं लगपा रहा है अभी बुलंदी शहर में युवति से चेरचाड का मामला शांत भी नहीं हुआ कि अब अलीगड में भी एक किशोरी से बलातकार का मामला प्रकाश में आया है बताय जा रहा है कि ये मामला अलीगड के थाना बन्नादेवी ख्षेतर का है जहां महुले के ही रहने वाले युवक ने किशोरी के साथ दुशकर्म जैसी घिनोनी वारदात को अंजाम दिया दरसल अलीगड के थाना बन्नादेवी इलाके के डूडा कॉल्नी के रहने वाले एक मधेवरिये परिवार दोनों पैरों से विकलांग पत्नी के साथ चाय की दुकान चला कर घुजर बसर कर रहा था घटना उस वक्त की है जब दोनों पत्नी पत्नी चाय की दुकान पर मौजूद थे उसी दोरान एक अन्य युवती मंद बुद्धी नाबाले की युवती के घरजा पहुची और नाबाले की युवती को बहला फुसला कर अपने साथ ले गई जहां पहले से ही एक युवक कमरे के अंदर मौजूद था युवक ने युवती को कमरे के अंदर कदम रखते ही अंदर खीच लिया जिसके बाद युवती के साथ मार पीट कर कपड़े उतरवा कर नगन करते हुए किशोरी के साथ बलातकार की घटना को अंजाम दे डाला बलातकार की घटना के बाद जब किशोरी चिला रही थी तो वहां से गुजरने वाले लोगों ने कमरे के अंदर जब चीख पुकार की आवाद सुनी तो उस कमरे को बाहर से स्थानी लोगों ने कुंडी लगा दी वही किशोरी के साथ हुई घटना के बाद परेजनों को सूचित किया गया नाबालिक बच्ची के साथ हुई घटना के बाद सूचन मिलते ही परेजन घटना इस्थल पर पहुँच गए जहां परेजनों द्वारा किशोरी के साथ हुई घटना को अवगत कराते हुए सो नंबर पर पांच बजे पुलिस को सूचित किया गया घटना के एक घंटे बाद इलाका पुलिस भारी फोर्स बलके साथ घटना इस्थल पर पहुँच गई जहां मौके पर पहुँची पुलिस ने आरोपी युवक को पकड़ कर सार सौल चौकी ले जाए गया जिसके बाद आरोपी युवक को थाना बनना देवी ले जाया गया वहीं अब आरोपी युबक के खिलाफ परेजनों द्वारा तैहरीर लेकर मुकदमा दर्ज किया जा रहा है ब्यूरो रिपोर्ट रूरल नियूज